हेलो दोस्तों, मैं वीरेंद्र आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करता हूँ gmeriduniya में, यानी कि मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आम की ग्राफ्टिंग कैसे करें जिससे कि हमारी ग्राफ्टिंग जो है पाँच से सात दिनों में सक्सेस हो जाए। तो इसके लिए सबसे पहले हमें एक बीज से उगाए हुए आम के पौधे की ज़रूरत होगी। मैं एक पौधा ले रहा हूँ जिसकी उम्र लगभग एक से डेढ़ महीने की है। हम जितना मर्जी उतने पुराने पेड़ पर आम की ग्राफ्टिंग कर सकते हैं। और दूसरी एक चीज़ सायन, यानी कि एक फलते हुए आम की डाल, कि हमारा जो ग्राफ्टिंग रिजल्ट है 100% सक्सेस होने के लिए किस तरह की सायन सिलेक्ट करना चाहिए, उस वीडियो की लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ और ऊपर आई बटन पे भी वो वीडियो शो हो रही है, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। तो सायन ऐसे सिलेक्ट कीजिए जिसमें हल्की हल्की ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी हो। अब इस सायन को हमें वी शेप में छील देना है, दोनों साइड से तिरछा काटते हुए इसे नुकीला भाले की तरह बना देना है, जिसके लिए आपको चाहिए होगी एक साफ़ सुथरी चाकू। अगर आपके पास साफ एक चाकू नहीं है तो आप इस तरह से नॉर्मल ब्लेड का भी यूज़ कर सकते हैं, पर इस तरह की ब्लेड का यूज़ करते वक्त आपको बहुत ही सावधानी रखनी होगी क्योंकि ब्लेड से हाथ कटने का चांस बहुत ज़्यादा होता है। यहाँ इसे काटते वक्त हमें एक बात का ध्यान रखना है कि इसकी दोनों साइड की जो स्किन है, जो छाल होती है, उसे पूरी तरीके से कटने नहीं देना है। मतलब दोनों साइड में इसकी स्किन होना ज़रूरी है ताकि ये स्किन से स्किन अटैच होके जल्दी ग्राफ्टिंग सक्सेस हो जाती है। अब इसे अच्छी तरह से काट देने के बाद हमें पौधे को लगभग चार से छः इंच के हाइट के ऊपर से काट देना है। अब पौधे को काट देने के बाद हमें इसे ऊपर से बीचों बीच से बिल्कुल काट देना है, खड़ा चीर देना है और इसे उतना ही गहरा चीरना है जितना गहरा, जितनी लंबा हमने सायन पे कट लगाई हुई है, मतलब सायन को तिरछा काटा हुआ है, उतना ही गहरा कट हमें यहाँ लगाना है ताकि इसमें सायन बराबर फिट आ सके। अब हमें इसमें इस सायन को बिल्कुल खड़ा बैठाल देना है और एक बात का ध्यान रखना है कि कम से कम इसकी एक बाजू की स्किन रूट स्टॉक की और सायन की दोनों स्किन आपस में कनेक्ट हो जाए, और अगर दोनों साइड की स्किन कनेक्ट हो जाती है तो बहुत अच्छा है, पर अगर कम से कम एक साइड की भी स्किन कनेक्ट हो जाए तो ग्राफ्टिंग के सक्सेस होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। अब इसे बांधने के लिए इस तरह से आप ग्राफ्टिंग टेप का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास ग्राफ्टिंग टेप नहीं है तो आप इसे ऑनलाइन मंगा सकते हैं। मैंने इसे अमेज़ॉन से ख़रीदा था और आप चाहो तो इसे घर पर भी बना सकते हो। उस और ग्राफ्टिंग टेप घर पर कैसे बनाई जाए इस पर भी मैंने एक डिटेल वीडियो बनाई हुई है, जिसमें मैंने ग्राफ्टिंग टेप घर पे कैसे बनाए जाते हैं उस पर बात की है और इसके अल्टरनेटिव्स क्या है उस पर भी बात की है। और अगर आपको ऑनलाइन ग्राफ्टिंग टेप मंगानी है तो उसकी भी लिंक मैंने उस वीडियो में दी हुई है, आप वहां से देख सकते हैं वीडियो, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और ऊपर आई बटन पर भी वो वीडियो मिल जाएंगी आपको। वो वीडियो को ज़रूर देखिए एक बार।
अब इस ग्राफ्टिंग टेप से अच्छे से इसको बांध देने के बाद इसे अच्छे से कस देना है और बांध देना है, ताकि जो जॉइंट है वो आपस में कनेक्ट हो जाए और ग्राफ्टिंग को सक्सेस होने में आसानी हो। इसलिए इसे बहुत ही कसकर बांधना है, जितना ज़्यादा कसकर बांध सकते हैं उतना ज़्यादा कसकर बांधना है। अब अगर आपके पास इसे ढकने के लिए कैप ना हो तो आपको इसे इसी ग्राफ्टिंग टेप से ऊपर तक लपेट देना है और इसे कवर कर देना है, जो कि इसे बाहर की जो हीट है, गर्मी है, उससे बचाएगा और इसे सूखने नहीं देगा, जिससे कि ग्राफ्टिंग हमारी फेल नहीं होगी। और अगर आपके पास इस तरह से एक कैप है तो आप उस कैप से इस ग्राफ्टिंग को कवर कर दीजिए और नीचे से इसे बांध दीजिए। और अभी कुछ दिन पहले एक सवाल आया था कि ग्राफ्टिंग करने के बाद उसे कहाँ रखना चाहिए, धूप में या छाँव में। तो मेरा कहना है कि ग्राफ्टिंग करने के बाद आप उसे सेमी शेड एरिया में रखिए, जहाँ कम कम से कम ही समय की धूप लगे या फिर सिर्फ उजाला मिल जाए, ऐसी जगह पे रखिए। डायरेक्ट धूप में रखने से हमारी जो ग्राफ्टिंग है वो जल सकती है, मतलब सूख सूख सकती है। अब हमारी इस ग्राफ्टिंग को पाँच दिन हो चुके हैं और पाँच दिन बाद देखते हैं इसे खोल कर कि इसमें क्या ग्रोथ हुई है या फिर ये फेल हो गई या सक्सेस हो गई, ये भी देखते हैं। इसे खोलने के लिए जो हमने बांधा हुआ है कैप को, उसे पहले सबसे पहले काट देते हैं या फिर अगर सादी गांठ है तो खोल देते हैं। अब इसे हल्के हाथों से इसके ऊपर की कैप को हटाना है। ये देखिए, अब देखिए यहाँ पे आप साफ-साफ देख रहे हैं इसमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ हुई है और एक पत्ती थोड़ी बड़ी हो चुकी है। देखिए कितनी अच्छे से ग्रोथ हुई है इसमें। सिर्फ पाँच दिनों में ये ग्राफ्टिंग हमारी सक्सेस हो गई। इसका कारण एक है कि हमने जो सायन सिलेक्ट की थी उसमें पहले से थोड़ी ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी थी, जिसकी वजह से इसे ग्रोथ पकड़ने में ज़्यादा समय नहीं लगा। देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ हुई है इसमें। और उस scion selection पे मैंने एक डिटेल वीडियो बनाई है, जिसकी ऊपर आई बटन पर और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दी हुई है, तो आप वहां से उस वीडियो को देख सकते हैं। और इसकी जो ग्राफ्टिंग टेप है इसे अभी हटाना नहीं है, लगभग एक महीने के बाद इसके आप ग्राफ्टिंग टेप खोल कर देख सकते हैं, पर उसके खोलने के बाद तुरंत ही आपको इसे वापस से बांध देना ज़रूरी है। और उसके बाद लगभग छः महीने के बाद इसकी ग्राफ्टिंग टेप आप परमानेंटली खोल सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। आपके कोई सवाल या सुझाव हो तो comment बॉक्स में लिख दीजिए। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सेट कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय, टाटा, जय हिंद।